मुझे दोस्तों मैं मुझे सिर्वास्तों और रेडिक फॉर्ड में आपका स्वागत करता हूं तो चलिए फिर एक नए ट्रिक के साथ इस वीडियो के सिर्वात करते हैं अब दोस्तों आज को ट्रिक है वह भारत के प्रमुख मिसाइल तो मिसाइल को थोड़ा याद करना मुश्किल हो जाता है तो सब्लिए मैंने एक छोटा सा ट्रिक पे इसको पूरा मिसाइल जो है दर्सा दिया है तो देखते हैं यहां में मैंने लिखा हुआ है पटना DSP से बाप मिले यहां पर मिले जो है वो silent है तो छोड़ा देख लिया जाए तो पहले स्टार्ट करते हैं पहले जो सब्ध है आपका पतना उसे स्टार्ट करते हैं पतना का P P से होगा आपका प्रित्वी या सता से सता मार करने वाला मिसाइल है ठीक है सता से सता यह भालत का पहला मिसाइल है ठीक है तो पी हो गया टी जो है उसका नाम है त्रिसूल जो है जमीन से हवा में मार करने वाला मिसाइल है अब यहां पर देखते हैं एंड एंड से होगा नाग नाग जो है टैंक प्रोधी एक मिसाइल है और इसको कहा जाता है दागो और भूल जाओ यानि एक बार निशाना लगाने पर लगतार मतलब फायर करते जाता है फिर उसके बाद देखते हैं यहाँ पे ए से होगा आपका अगनी अगनी भी सता से सता मार करने वोला मिसाइल है यानि यह देख लिए पटना में आपका कृतिवी अकास त्रिसूल नाग और अगनी अब आते हैं डीएसपी में डीएसपी का डी डी जो होगा इसका नाम है धनूस यह भी सता से सता मार करने वोला मिसाइल है और यह नो से ना में सामिल किया गया है और यह जो है प्रित्वी का ही रुपांतर नाम रखा गया है प्रित्वी है उसी का नो से ना में सामिल होगा इसको कहा दिया गया धनूस अब आते हैं S S का S से होगा आपका Sagarika Sagarika नाम सही दिखता है कहा Sagar यानि पंडूगी से छोड़ने वाल जो छोड़ा जाता हुआ जल्ड के अंदर से जो वो मिसाल है ये Sagarika अब यहाँ पे देखते है P P से होगा Pinaka Pinaka जो है ये Rocket Launcher है ठीक है बाप से पहला B है और B से होगा ब्रमोस यह ज्यादा एक्जाम में आता है जहां देखिए गया ब्रमोस जो है भारत और रूस के संजुक से बना है यानि दोनों मिलकर बना है और इसका जो नामकरण है बड़ा जुबगरीब है भारत का जो है ब्रह्मकुत्र नदी और रूस क मस्कोवा नदी को मिला कर बना है ब्रह्मोस ठीक है अब यहाँ पर देखते हैं एक से होगा अस्त्र यहां पर अगर और पीस से होगा प्रधुमन यह एक प्रधुमन जो है सुपर सोनिक इंटरसेप्ट मिसाइल है और आपको पहली बता दिये जो मिले है वो है आपका मतलब साइलेंट है जो सेंटेंज को बनाने के लिए है और कुछ नहीं है तो अगर यह सब्जेक्ट आपको पसंद आया तो